ऐसे कोशिंस में हमें क्या करना होता है सबसे पहले हम जो नीचे की वैल्यू होती है उसको सॉल करते हैं तो उसको कैसे सॉल करना है यहाँ पर देख लीजिए यह 2 प्लस एक बटा 4 है तो पहले इसकी इसमें गुणा होती है तो 4 दुनी 8 और यह उसमें जुड़ता है तो यह बन गया 9 बाई 4 यह जो 9 बाई 4 बना यहाँ तो 4 ऊपर चला जाएगा क्योंकि एक बटे में है तो यह बन जाता है 4 बटा 9 मतलब जो भी आपने सॉल करके लाए उसका उल्टा आपको यहाँ लिखना है फिर इसकी गुणा इसमें करनी है 9 तिये 27 और यह जोड़ना है 27 और 4 31 बटे 9 बना तो हम इसे 9 बटे 31 लिखेंगे यहाँ पर फिर हम इसे सोल करेंगे 31 एकम 31 और 9 40 तो यह बना 40 बाई 31 फिर से उल्टा करेंगे तो यहाँ 40 बचेगा और यह जो 31 है यह इसकी गुणा में चला जाएगा अब लगुत्तम लेंगे इनका तो इस संख्या को मैं यहाँ लिख देता हूँ 4 माइनस 31 गुणा 5 को हम लिख सकते हैं 155 बटे 40 इन दोनों की गुणा करेंगे 4.16 और यहाँ देखे बीच में प्लस था तो जोड़ देते थे इस बार माइनस है तो माइनस कर देंगे 15 को और बटे में रहेगा 40 160 माइनस 55 होता है और बटे में 40 5 अठे 40 तो इस पूरे का सुलूशन जो निकल के आया वो है 1 बटे 8 जो की option A है आपने देखा इस question को solve करने के लिए सबसे पहले हमने सबसे नीचे वाली संख्या को लिया और एक एक step उपर आते चले गए सबसे last step में आक है तब हमारा answer आता है इसको और clearly समझने के लिए एक example और ले लेते हैं ये question है जिसमें हमें x equals to 1 plus 1 upon 1 plus 1 upon 1 plus 1 upon 1 plus 1 by 2 दिया हुआ है इसमें पहले इस x की value निकालनी है और फिर उसने कहा है 2x plus 7 by 4 का आपको मान चाहिए तो उसके लिए पहले आपको x solve करना पड़ेगा मतलब ये वाला पूरा solve करना पड़ेगा फिर से वही करते हैं सबसे नीचे से solve करना start करते हैं तो 2 upon 2 plus 1 3 by 2 है तो उसका उल्टा यहां लिखा जाएगा जो की होगा 2 by 3 फिर हम इस 3 upon 3 इन दोनों के multiply की और ये 2 add कर दिया तो 3 upon 3 और 2 5 by 3 बन गया जिसका उल्टा करके हमें यहां ल तो 5 एकम 5 और 3 add करेंगे तो यह बन गया 8 by 5 जिसका उल्टा करके 5 by 8 यहां लिखा जाएगा अब 8 एकम 8 और यह 5 जुड़ेगा तो 13 by 8 हमारा answer आया x का सिर्फ यह अभी x की value आई है जिसको हम यहां रखेंगे यहां रखने के लिए आप यह देखें 2x है मतलब 2 की multiply x में हो नहीं है 2 गोणा x की value आई थी 13 by 8 प्लस 7 by 4 लिखेंगे तो आप यह देखें 2 चोके 8 मतलब यह हो गया 13 by 4 प्लस 7 by 4 तो यह बन गया आपका 13 और 7 20 by 4 जो कि होगी 4 पंजे 20 पांच आपका correct answer हो गया तो इस तरीके से इस step के question को किया जाता है यह सडली करन के question होते हैं और यह पहुँ जादा पूछे जाते हैं SSC और पुलिस के exams में उमीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा जिसको समझ में नहीं आया comment box में लिख सकता है जहां भी doubt है मैं next वीडियो में आपको explain कर दूँगा thank you